आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इन्फेक्शन डिजीज़ के पार्ट थर्ड पार्ट के बारे में, यानी malaria. Malaria fever क्या है, किस कारण से होता है, इसका इन्वेस्टिगेशन, symptoms, इवन ट्रीटमेंट तक हम लोग बात करेंगे। तो बने रहिए इस चैनल में। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। बगल में बेल आइकन होगा, बेल आइकन को दबा के नोटिफिकेशन ऑल पे कर लें ताकि मेरा जो भी नया नया अपडेट होगा सबसे पहले आपको मिलेगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। दोस्तों हम लोग बात करेंगे what is malaria, जानेंगे कि मलेरिया क्या है। मलेरिया प्लाज्मोडियम पैरासाइट की वजह से होता है जो Anopheles मॉस्क्यूटो के काटने से फैलता है। हम लोग जानते हैं इसका कारण कि ये कैसे फैलता है। जो Anopheles मच्छर होता है वो प्लाज्मोडियम इन्फेक्टेड पर्सन को, मान लीजिए किसी को मलेरिया है, उस पर्सन को काटा और फिर वही मच्छर दूसरे पर्सन को भी इंजेक्ट इंजेक्ट करेगा तो वहाँ पे अपने डंक के थ्रू उसमें प्लाज्मोडियम पैरासाइट इंजेक्ट कर देता है, तब ये डिजीज़ फैलता है। तो हम लोग जान गए कि ये एक मच्छर के काटने से फैलता है, वो भी इन्फेक्टेड मच्छर। ये एक इन्फेक्टेड मच्छर के काटने से मलेरिया फैलता है। अब हम लोग बात करेंगे कि कितने टाइप के मलेरिया होते हैं। तो वैसे तो देखा जाए तो चार से पाँच तरह की मलेरिया होता है, लेकिन हमारे इंडिया में बस दो तरह का ही मलेरिया पाया जाता है, जिसमें से एक है प्लाज्मोडियम वाइवेक्स और दूसरा है प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम। तो हम लोग जानेंगे दोनों का symptoms क्या है, इसका ट्रीटमेंट क्या है, हम लोग डायग्नोसिस कैसे करते हैं कि प्लाज्मोडियम वाइवेक्स है या प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है। तो ये सब जानने के लिए बने रहें इस वीडियो में। तो बात करेंगे प्लाज्मोडियम वाइवेक्स के सिम्टम के बारे में। A fever that every other day और every third day is typical Plasmodium. इसमें आपका जो फीवर है वो एवरी सेकेंड डे यानी आपके दूसरे दिन या हर तीसरे दिन, कभी-कभी इसमें हर एक दिन गैप करके, इसमें जो मलेरिया का symptoms है उसमें फीवर एक दिन गैप करके आता है, एक दिन बीच करके आएगा या एवरी थर्ड डे या तीसरे दिन, हर तीसरे दिन आपको दो दिन या एक दिन कुछ नहीं समझ में आएगा, लेकिन एवरी अगर सेकेंड दिन सेकेंड डे आ रहा है तो एवरी सेकेंड डे या एवरी थर्ड डे आपको फीवर, फीवर अगेन वापस आ जाएगा। तो हम लोग समझेंगे ये प्लाज्मोडियम वाइवेक्स का symptoms है। अब नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, जो कि मलेरिया में डेंजर फॉर्म है। अब हम लोग बात करेंगे प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम के सिम्टम के बारे में। तो इसमें आपका इनरेगुलर फीवर पैटर्न होगा या fever speaker 48 hour and severe symptoms के साथ आएगा। यानी हम लोग बात करेंगे कि ये जो symptoms होता है ये आपके रेगुलर हो सकता है या एवरी 40 आवर के बाद, यानी एवरी 40 आवर जो एवरी 40 आवर ये symptoms आपका इंक्रीज कर देता है। पर एट्टी फोर्टी एट आवर में इसका symptoms और बढ़ते चला जाता है।
इसमें sometime temperature peak every day and then return to normal, this process called is intermittent fever. यानी ये फीवर आपका डे टेम्परेचर इंक्रीज करते जाएगा, जिसको हम लोग इंटरमिटेंट फीवर कहते हैं। अब इसमें हम लोग बात करेंगे next a severe form of falciparum malaria, ठीक है। The symptoms of the disease rare every 48 hour, यानी आपके जो symptoms है हर 48 आवर में आपका इंक्रीज करते जाएगा, मल्टीपल मल्टीपल प्रॉब्लम क्रिएट करते जाएगा पर 48 आवर में। यानी ये जो फॉर्म है ये आपके पर 48 पर 48 आवर में आपका symptoms इंक्रीज करते जाएगा, यानी और सीवियर कंडीशन क्रिएट करते जाएगा। में आपका एक्यूट रेनल फेलियर हो सकता है, एक्यूट सेरेब्रल हो सकता है, लिवर फेलियर हो सकता है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे एक्यूट malaria symptoms, यानी एक्यूट malaria symptoms में आपका हेडेक होगा, फीवर विथ चिल हो सकता है, यानी ठंडा लग के बुखार आएगा। आपके, आपको फीवर आने से आधा घंटा पहले या एक घंटा पहले बहुत ज़्यादा ठंडा लगेगा, कपकपी होगा, तब फीवर आएगा। इसमें आपका नोजिया एंड वोमिटिंग, यानी जी मिचलाना या उल्टी हो सकता है, चक्कर आता है, घबराहट होता है, घबराहट होता है इसमें, या बोले तो कमजोरी होगा, कमजोरी बिल्कुल कमजोरी ज़्यादा होगा, लॉस ऑफ एपेटाइट यानी भूख नहीं लगेगा। इसमें आपका स्वेटिंग हो सकता है, ज़्यादा पसीना, हेपाटोस्प्लेनोमेगली हो सकता है जो आपका क्रिएट कर सकता है स्प्लीन में सूजन, लिवर में सूजन, इवन जॉन्डिस तक इसमें हो सकता है। Fever at terror, fever at terror या नाइट एट टेरर हो सकता है, यानी फीवर के साथ बड़बड़ाहट या रात में सोने के बाद बड़बड़ाहट हो सकता है फीवर आने के बाद। इसमें आपका थकान होगा, बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस होगा, लूज मोशन तक होगा, डायरिया, लूज मोशन या डायरिया तक हो सकता है। इसमें हाई ग्रेड फीवर आएगा, अगर एकदम से फीवर एकदम से फीवर जब आएगा तो बिल्कुल हाई ग्रेड में आता है, 102, 103, 104 फ़ारेनहाइट, इवन 106 6 फ़ारेनहाइट तक फीवर इसमें आ सकता है। इसमें आपका सूखी खांसी हो सकता है, फीलिंग टाइट यानी चिड़चिड़ापन हो सकता है, body pain, abdomen pain, back pain होता है। Gradually high fever increase, then some time आपको लगेगा कि हमको फीवर ही नहीं है, मतलब ये आपका एकदम से फीवर बढ़ा देता है, पीक पॉइंट पे ले, इसमें एकदम फीवर पीक पॉइंट पे जाता है और सम टाइम कुछ समय बाद आपको लगेगा कि हमको कुछ हुआ ही नहीं है। ऐसा मलेरिया के केस में हम लोग को देखने को मिलता है। इसमें शिवरिंग यानी कपकपी हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। ऐसा नहीं है कि मलेरिया में कपकपी होना ज़रूरी है, लेकिन कभी-कभी या अधिकतर पेशेंट में हम लोग को देखने को मिला है कि शिवरिंग या फीवर विथ चिल यानी ठंडा लग के बुखार, पहले ठंडा लग के उसके बाद बुखार आता है, बहुत से पेशेंट में देखने को मिला है। अब हम लोग बात करेंगे कि सीवियर मलेरिया में अगर मान लीजिए कि डायग्नोसिस करने में लेट हुआ या इवन अगर समझ में नहीं आ रहा है कि ये मलेरिया है या कोई टेस्ट में मलेरिया नहीं पक नहीं आ, कोई इन्वेस्टिगेशन में मलेरिया समझ में नहीं आया तो वहाँ पे ये सीवियर होते जाता है। तो हम लोग बात करेंगे कि अगर सीवियर होगा तो सीवियर में symptoms क्या क्या देखने को मिलेगा। तो इसमें देखने को मिलेगा आपका फीवर विथ कन्वल्सन यानी बुखार के साथ आपका दौरा भी आ सकता है। इसमें जॉन्डिस की जॉन्डिस भी हो सकता है, एनीमिया खून की कमी हो जाएगी, kidney failure, liver liver failure, spleen enlargement यानी स्प्लीन में सूजन, लिवर में सूजन, पल्मोनरी एडिमा यानी फेफड़ा में पानी हो सकता है, सेरेब्रल मलेरिया यानी दिमागी मलेरिया हो सकता है, पेशेंट अनकॉन्शियस तक हो सकता है, हेमोग्लोबिन्यूरिया हो सकता है, हेमोग्लोबिन्यूरिया हो सकता है, टेरर एट फीवर यानी हम पहले बताए थे कि बुखार में बरबराहट भी हो सकता है इसमें, ब्लड इन यूरिन या डार्क इन यूरिन ये इंडिकेट करता है आपको किडनी फेलियर की तरफ। अगर आपका ब्लड यूरिन में ब्लड आ रहा है फीवर के साथ या डार्क यूरिन है तो ये आपके मलेरिया में किडनी फेलियर को इंडिकेट करता है। इसमें आपका शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो जाएगा यानी डिफ़िकल्ट ब्रीथिंग, सांस लेने में प्रॉब्लम होगा, आपके यूरिन में ब्लड या स्टूल में ब्लड आ सकता है, डार्क यूरिन फ्लो हो सकता है। तो मोटा मोटी सीवियर मलेरिया में हम लोग को इतना देखने को मिलता है। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट पेशेंट अनकॉन्शियस रहेगा या फीवर में कन्वल्सन आता है, सीवियर वोमिटिंग होगा, इसमें डायरिया आपका हो सकता है, ये हमको सीवियर मलेरिया में देखने को मिलता है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे इन्वेस्टिगेशन के कि अगर मलेरिया है तो हम लोग कैसे पता करें कि कौन सा मलेरिया है, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स है या प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है। सॉरी दोस्तों अगर वीडियो लंबा हो रहा है क्योंकि हमें विस्तार से समझाना पड़ रहा है, मलेरिया के इस सीरीज़ में हम लोग विस्तार से जानेंगे तो वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो से। तो बने रहें अभी तक इस चैनल में। हम लोग बात कर रहे थे इन्वेस्टिगेशन में कि इन्वेस्टिगेशन में क्या-क्या करा सकते हैं। तो इसमें आपका peripheral smear thick and thin दोनों हम लोग करा के देखते हैं कि इसमें मलेरिया का पता चलता है। प्लस में M P D A M P D A antigen यानी किट से, किट के द्वारा हम लोग उसमें देखते हैं कि प्लाज्मोडियम वाइवेक्स है या प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है। बोन मैरो स्मीयर कभी कभी हो कराया जाता है, आर टी पी सी आर कराते हैं हम लोग, L F T, R F T, इसमें लिवर फंक्शन टेस्ट और किडनी फंक्शन टेस्ट में देखा जाता है कि क्या क्या अगर लिवर में इन लिवर इन्वॉल्व है या किडनी इन्वॉल्व है मलेरिया की वजह से। इसमें आपका क्यूबीसी यानी quantity quantitative buffy coat test जो होता है मलेरिया का, वो हम लोग करा के देखते हैं। सीआरपी सीआरपी भी करा के देखते हैं, सीएसएफ टेस्ट, यहाँ आपका सीबीसी में आपको पॉसिबल ल्यूकोसाइटेमिया हो सकता है, लो हीमोग्लोबिन, लो प्लेटलेट, ये हमें देखने को मिलता है। इसके बाद हम लोग अल्ट्रासाउंड करा के मोटा मोटी देख सकते हैं कि इसमें लिवर इन लिवर इन्वॉल्व है, किडनी इन्वॉल्व है या स्प्लीन कैसा है, इसमें सारा कुछ देखा जाता है। इवन देखा जाता है। अगर ज़रूरत पड़े तो हम लोग एक्सरे करा के देखते हैं कि पल्मोनरी एडिमा यानी फेफड़ा में पानी भरा है, कितना भरा है, किस स्टेज में है, ये सारा मोटा मोटी हम लोग जांच करा के एक मलेरिया का पता लगाते हैं कि कौन सा मलेरिया है और किस टाइप का है। ये टेस्ट डॉक्टर एडवाइस कर सकता है आपको। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे ट्रीटमेंट के बारे में। अब ट्रीटमेंट भी डिफ़िकल्ट होगा क्योंकि मलेरिया डिफ़िकल्ट है। डिफ़िकल्ट इसलिए है कि इसमें टू टाइप का मलेरिया है, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स और प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, जो कि दोनों का ट्रीटमेंट भी अलग है। तो हम लोग फर्स्ट थिंग बात करेंगे प्लाज्मोडियम वाइवेक्स के बारे में। तो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स में क्लोरोक्विन हम लोग टैबलेट देते हैं। अभी हम लोग बात करेंगे क्लोरोक्विन टैबलेट। इसमें हम लोग क्लोरोक्विन टैबलेट देते हैं जो कि मार्केट में बहुत ईजी लारियागो डीएस करके मिल जाएगा। इस टैबलेट को लेने का हम लोग तरीका जानेंगे। लारियागो डीएस में एक स्ट्रिप में पाँच टैबलेट होता है, जिसमें से दो टैबलेट आपको अगर नौ बजे ले रहे हैं जीरो आवर में, तो वहाँ पे आपको दो टैबलेट एक ग्राम लेना है, पाँच पाँच सौ एम जी का। सेकेंड डोज हम लोग कैलकुलेट करेंगे कि छः घंटे बाद पाँच सौ M G second dose base at six hour. Six hour में अगर नौ बजे ले रहे हैं तो नौ के बाद दस, ग्यारह, बारह, एक, दो, तीन, यानी हम लोग सेकेंड डोज रिपीट कर सकते हैं तीन बजे फर्स्ट दिन ही। जिस दिन आप क्लोरोक्विन टैबलेट का एक ग्राम ले रहे हैं उसी दिन आपको छः घंटे के बाद सेकेंड डोज लेना है। अब हम लोग बात करेंगे फिर दो टैबलेट बच गए, पाँच, एक स्ट्रिप में पाँच टैबलेट है जिसमें हम लोग तीन टैबलेट फर्स्ट दिन लिए। अब जो दो टैबलेट बचा उसको हम लोग जो जो हम लोग लास्ट डोज लिए थे छः घंटे बाद, वो हम लोग टाइम कैलकुलेट करेंगे नेक्स्ट डे, यानी अगर आज तीन बजे लिए हैं शाम में तो नेक्स्ट डे हम लोग तीन बजे, यानी सेकेंड डे हम लोग तीन बजे पाँच सौ एम जी का टैबलेट एक लेंगे। फिर थर्ड डे तीन बजे ही पाँच सौ एम जी का टैबलेट लिया जाता है। तो ये आपका किट कंप्लीट हो जाएगा। Then plus में आपको एक और टैबलेट ऐड करना पड़ता है जिसका नाम है प्राइमाक्विन। प्राइमाक्विन 50 एम जी का टैबलेट ओडी डोज दिया जाता है चौदह दिन, एक टैबलेट रोज चौदह दिन दिया जाता है। ये इसलिए दिया जाता है ताकि आपके जो मलेरिया प्लाज्मोडियम पैरासाइट है वो आपके किडनी के अंदर छुपे होंगे, इवन क्लिनिक के अंदर छुपे होंगे तो उनको ये किल करता है और इसलिए भी दिया जाता है ताकि पेशेंट को रिपीट मलेरिया ना हो। अगर इसमें फीवर, फीवर है तो फीवर के लिए एक एंटीबायोटिक ऐड किया जाता है, जो कि सबसे ज़्यादा चलने वाला एंटीबायोटिक है डॉक्सीसाइक्लिन। डॉक्सीसाइक्लिन 100 एम जी बी डी चौदह दिन तक दे सकते हैं। देन अब इसमें आपको सिम्टोमेटिक इलाज करना है। सिम्टोमेटिक में अगर फीवर है तो पैरासीटामोल, एब्डोमेन पेन है तो ड्रोटावेरिन, मेफनामिक एसिड का कंपोजिशन, उल्टी हो रहा है तो ओंडासेट्रॉन, ये सारा मोटा मोटी जितना भी इसमें सिम्टम इन्वॉल्व होता है उसको हम लोग मैनेज करते हैं। अब हम लोग बात करेंगे कि अगर सम पेशेंट में क्लोरोक्विन रेसिस्टेंट होता है तो वहाँ पे हम लोग कौन सा ट्रीटमेंट दें। जब अगर क्लोरोक्विन रेसिस्टेंट है तो उसमें आपको टैबलेट लुमिरेक्स एट्टी एम जी प्लस में कैप्सूल आपका डॉक्सीसाइक्लिन प्लस आपको मैलेरिट डी एस, ये तीनों कंपोजिशन आपको दिया जा सकता है। कहाँ पे आपका मलेरिया जो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स मलेरिया है वो रेसिस्टेंट में, क्लोरोक्विन से रेसिस्टेंट में आपको ये टैबलेट प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। अब हम लोग बात करेंगे कि क्या प्रेगनेंसी में लारियागो डी एस सेफ है, तो जी हाँ बिल्कुल दोस्तों, मलेरिया में लारियागो डी एस टैबलेट बिल्कुल सेफ है, आप ले सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट बात करेंगे प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, जो कि मलेरिया में डेंजर फॉर्म है, इसका ट्रीटमेंट क्या हो सकता है। अब हम लोग बात करेंगे treatment of plasmodium falciparum malaria के बारे में। इसमें आपका एक टैबलेट आता है फाल्सियाट किट। फाल्सियाट किट में आपका तीन दिन का डोज होता है, जो हम लोग जानेंगे कि कैसे लिया जाता है। इसमें जो फर्स्ट डोज होता है, फर्स्ट डोज में आर्टिसुनेट दो सौ एम जी प्लस सल्फाडॉक्सिन पंद्रह सौ एम जी और पायरीमेथामाइन पचहत्तर M G, seventy five M G आपको फर्स्ट दिन लेना रहता है। फर्स्ट दिन में ये, फर्स्ट दिन में ये लेना रहता है। सेकेंड डे, सेकेंड दिन में, सेकेंड डे में आपका फिर वही आर्टिसुनेट दो सौ एम जी प्लस में आपको प्राइमाक्विन ऐड किया जाता है। इसमें primaquine forty five M G stat दिया जाता है। फिर थर्ड में आपका वही रहेगा आर्टिसुनेट दो सौ एम जी। तो ये आपका थर्ड डे का डोज हो गया। देन अगर आप फिर इसमें भी वही ट्रीटमेंट किया जाता है जो सिम्टोमेटिक है, सिम्टोमेटिक है वही ट्रीटमेंट आपके मलेरिया में, जो सिम्टोमेटिक आपका जो सिम्टम है, सिम्टम के अकॉर्डिंग जब जो भी प्रॉब्लम है उसको हम लोग मैनेज करते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग मिक्स इन्फेक्शन के। अगर आपको प्लाज्मोडियम वाइवेक्स भी है, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है, दोनों है, तो उसमें हम लोग क्या इलाज डॉक्टर क्या प्रिस्क्राइब कर सकता है। तो इसमें आपका Lumirex eighty M G one B D three day, यानी one tablet twice a day तीन दिन तक विल विथ मिल्क के साथ, यानी दूध के साथ लेने की सलाह दिया जाता है। और फिर वही प्राइमाक्विन टैबलेट पंद्रह एम जी ओ डी डोज चौदह दिन के लिए दिया जाता है। मोटा मोटी आपका जो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है वो हम लोग करते हैं। तो दोस्तों हम लोग मोटा मोटी मलेरिया के बारे में इतना कुछ जाने। अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी मलेरिया के बारे में नॉलेज मिले।
और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट में हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और क्या आपको पहले मलेरिया हुआ है, और अगर मलेरिया हुआ है तो क्या आपका ट्रीटमेंट सही चला या देन आपका दोबारा होने का चांसेस तो नहीं है। हम इस चैनल पे सटीक जानकारी और सही जानकारी देने के लिए प्रतिबद्ध हैं। Thank you so much, love you दोस्तों।